मारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें तो भाई देखिए ग्रीन कलर के अंदर काफी श्यांदार यह जो कंबाइन है लग रही है के स्ट्रानमे सो और जैसी इकावन और भाई इसकी किमत की बात करें तो इसकी किमत सबसे पहले मैं आपको बदा देता हूं 28,50,000 रुपे रखी लगी है एकजीविशन के अंदर तो इसका जो कटर है वो दिया गया है काफी चोड़ा कटर इससे कमबाइन का दे रखा है लगबक साट चावदा फिट के करीब करीब इसका कटर है वो दिया गया है इससे उपर हो सकता है यह 4x4 पोर मोडल एकशान भाई तो रिविविव क वो मिलेगी तो देखिए भई फैन वेल्ट है जो भी बेल्ट है उनकी प्रोटेक्शन है वो दी गई है यह देखिए यहां पे अटेच्च होने के लिए फूट स्टेप दिये गए हैं देखते हैं उपर इसके क्या कुछ सिस्टम दे रखा है डेस बोट के चेक कर लेते हैं जो कंबाइन है इसके तो भाई वीडियो को सेर जरूर कर दे यार और आपकी क्या राय है इस कंबाइन के बारे में कमेंट करके जरूर बताएं तो भाई यह 4x4 कंबाइन है और एक कमी इसके अंदर चकदी है कंपनी वो है तर्च टेरिंग वही जो की कंपनी को देना था और यह होई ड्राइबर व्यू तो इस प्रकार से रहे हैं और यह गेर स्टीड है इसके अंदर गेर स्टीड ट्र टिया है असी टॉटल आप अलग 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 ये स्टीड में चलाशक तरह चार तरह स्टीड दी गई है और एक रिवर्स का गेट स्वीड है वो भी देखने को मिलेगा खिसान वाईयो तो यह कुछ इसकाल से दिया गया है देखिए भई मिक्टर हो गया और वहीं यह साइड में जो पंड़क्टर है उनके लिए और एक और इसकी जो ड्राइवर सीट है वो एड़ेस्टेबल दी गई है लेकिन कलासिकल टाइव की ड्राइवर सीट है वो इसके अंदर देखने को मिलेगी खिसान वाईयो और वहीं जो यह इसके जो गियर है वो देरकी है आप यहां से कंट्रोल है जो कर सकते हैं इसको तो खिसान वाईयो यह कुछ ग्रेन टेंक लिया गया है लग वो 15 कॉइंटल से 17 क के बीच में यह ग्रेन टेंक है यह वोता है और 101 HP का एंजिन है जो इसके अंदर दे रखा है और वहीं इसके जो ग्रेन का यह जो है तो यह दी क्या है कि मैनिवल दे रखा है आप अपने आपको करना इसके अंदर है और वहीं इसके जो पिछले टायर है वह ठारा चार तीस के दे रहे हैं और यह देखे वे कुछ इस प्रकार से जो इसकी पूली है उसका यूज किया गया है किसान वाईयों वीडियो में थोड़ी बहुत प्रोगलम आ सकती है तो यार समा कर देना उसके लिए और बाकी प्रोटेक्ट किया गया है जो चद्र है वो देरखी है काफी मजबूत और यह टूल बुक्स दिया गया एलेडी इंडिकेटर और बेक लाइट के साथ में तो वह यह 4x4 के लिए पिछला एक्सल है वो देरखा है कुछ इस प्रकार से और यह देखिए श्ट्रोव वोकर के साथ में यहां पे बलेड लगे हुए है किसानवायो कुछ अलग है जो कमपनी ने इसके अंदर देरखा है यह देखिए वई उपरवार श्ट्रोव वोकर और यहां पे आप अपन टेंक है जो साथे 300 लिटर का फ्यूल टेंक इसमें दिया गया है बाकी आर आप डिस्क्रिप्शन में चेक कर लेना इसकी फूल जानकारी है जो मिल जाएगी और पावर स्टेरिंग दी गई है और काफी बड़ा पंखा है फेन बोलते हैं वो दिया गया है तो डिस्क ब्रेक दे रखी है तो देखिए यह कुछ इस परकार से गियर बॉक्स है वो दिया गया यहां पर तो वीडियो से लगे तो लाइक और शेयर जूरू कर दें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लें बेल आइकन को जूरूर प्रेस करें ना ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफ देंग जुओ सम्सक्राइब